आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारे पास क्वेश्चन है calculate the mass of the compound molar mass 256 gram mole inverse be dissolve in 75 gram of the benzene to lower its freezing point by 0.48 Kelvin. Kf equals to 5.12 kilo Kelvin, Kelvin kilogram per mole inverse. तो हमें एक कंपाउंड का मास बताना जिसका molar mass है 256 ग्राम मोल इनवर्स और इसका सॉल्वेंट जो है 75 ग्राम है benzene एक सॉल्वेंट है जो लोअर इट्स freezing point कर देता है बाई 0.48 केल्विन और के एफ वैल्यू दे रखा है 5.12 केल्विन किलोग्राम मोल इनवर्स। तो यहाँ पे जो लोअरिंग इट्स freezing point से हमें क्या पता चल पा रहा है कि एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का यूज़ होगा और उस कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का नाम क्या हो जाएगा, depression in freezing point. Depression in freezing point. तो अब डिप्रेशन इन freezing point जो कि एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देखिए तो वो क्या हो जाता है, delta T F equals to K F multiply by molality. तो एम यहाँ पे मोलैलिटी रिप्रेजेंट कर रहा है और हमारा के एफ जो है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट है, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। सिमिलरली हमारा डेल्टा टी एफ जो है वो डिप्रेशन इन freezing point है, जो हमारा freezing point depressed हुआ है उसको हम बोलते हैं delta T F, depression in freezing point. तो ये हमारा एक्सप्रेशन हो गया मैथमेटिकल का। अब इसके अंदर वैल्यू जो पुटअप करेंगे तो हमारे पास जो जो वैल्यू हम उसको पुटअप करते जाते हैं। डेल्टा टी एफ हमारे पास 0.48 केल्विन है और के एफ की value 5.12 kelvin kilogram mole inverse दे रखा है। और मोलैलिटी को जब एक्सप्रेस करेंगे तो हमारे पास मास ऑफ द सॉल्यूट क्या दे रखा है वो हमें निकालना है और molar mass हमारे पास 256 ग्राम पर मोल इनवर्स। तो ये हो गया इसका molar mass. Multiply by thousand कर देंगे जब हम सॉल्वेंट के मास को ग्राम के अंदर कन्वर्ट करेंगे तो मल्टीप्लाई बाय 75 ग्राम। तो ये इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमें W2 निकालना है, तो W2 के एक्सप्रेशन को वहीं रखते हैं, बाकी एक्सप्रेस को रिवर्स कर देते हैं। तो हमारे पास क्या सॉल्व होके आएगा, 0.48 kelvin multiply 256 gram mole inverse multiply 75 gram divided by 5.12 kilo kelvin kilogram mole inverse और ये हो जाएगा हमारा 1000 डिवाइडेड बाय, और W2 निकालना है हमें, तो जब इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 1.8 ग्राम इज W2। तो ये हो जाएगा mass of the mass of the compound जिसका हमें molar mass दे रखा था। सो 1.8 gram equals to W2। So question में हमसे यही पूछा गया था। So thank you, hope you like it.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।